रेस्टोरेंट्स और स्ट्रीट फूड को आप भूल जाएंगे जब आप ये बढ़िया सा चटपटा dragon chicken घर में बनाएंगे। dragon chicken बनाने के लिए मैं पूरा एक ब्रेस्ट का पीस ले रही हूँ, ये करीब साढ़े छः सौ ग्राम है। इसे दो हिस्सों में इस तरह से पतला काट कर इसके छोटे-छोटे पीसेस बना लेते हैं, पतले लंबे। अब इसे रख लेंगे एक बोल में। चिकन को मैरिनेट करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और एक चम्मच है सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच है Dark Soy Sauce और एक बड़ा चम्मच है White Vinegar. अंडा डाल लेंगे एक, नमक एक छोटा चम्मच डाल लेते हैं और तीन बड़े चम्मच इसमें डाल लेते हैं मैदा। चिकन को अच्छी तरह से सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा देर इसे मैरिनेट नहीं कर रही हूँ मैं, दस मिनट के लिए बस इसे इसी तरह से छोड़ देंगे और फिर इसे फ्राई कर लेते हैं। तो चिकन को फ्राई करने के लिए इसी तरह से इसे लंबाई में तेल में छोड़ेंगे, एक के ऊपर एक रखे बिना हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इसे आप चाहें तो दो या तीन बैचेस में फ्राई कर लीजिए। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए और ये क्रिस्पी हो जाए तब सारा तेल ड्रेन करके चिकन को निकाल लेते हैं। अब इसकी कोटिंग बनाने के लिए एक कढ़ाई में लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल में डाल लेंगे दो बड़े चम्मच बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन को हल्का सा फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर बस आधे मिनट के लिए। काजू डाल लेंगे दस से बारह दाने और काजू को भी लहसुन के साथ फ्राई करना है आधे से एक मिनट के लिए। एक छोटी प्याज डाल लेते हैं मोटे स्लाइसेस में कटी हुई और प्याज को फ्राई करके बस इसे नरम कर लेना है। दो कश्मीरी लाल मिर्चें हैं, इसे बड़े टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। प्याज के साथ मिक्स कर लेते हैं। आधा आधा कप मैं डाल रही हूँ लाल, पीली और हरी शिमला मिर्च पतले स्लाइसेस में कटी हुई। आप चाहें तो सिर्फ हरी शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। इनके साथ ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक और आधा चम्मच डालते हैं सफ़ेद मिर्चों का पाउडर। तो फ्लेम को आप हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर शिमला मिर्च को पहले फ्राई कर लेते हैं। फिर शिमला मिर्च थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच dark soya sauce, red chilli sauce डालेंगे दो बड़े चम्मच और Tomato Sauce डाल लेते हैं तीन बड़े चम्मच। मिक्स कर लेते हैं शिमला मिर्च को हाई फ्लेम पर सारे सॉसेस के साथ। अब चिकन जो हमने फ्राई किया हुआ है ये डाल देंगे और हाई फ्लेम पर फ्राई किए हुए चिकन को सारी चीज़ों के साथ हमें मिक्स करते जाना है करीब दो मिनट के लिए। कढ़ाई में पानी सूख जाए और सारे सॉसेस चिकन पर अच्छी तरह से लिपट जाए, इसके बाद हम थोड़ी सी बारीक चॉप किए हुए हरी प्याज के पत्ते डालेंगे। अब एक से दो बार चम्मच को चलाते हुए चिकन को सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेते हैं हाई फ्लेम पर। बढ़िया सा कलर आ गया है, देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसी dragon chicken की रेसिपी बनकर रेडी हो गई है। इसे सर्व कर लेते हैं और प्लेट में डालने के बाद इस पर छिड़क लेते हैं थोड़ी सी सफ़ेद तिल। इससे ये dragon chicken और भी खूबसूरत लगेगा। तो बस ये dragon chicken रेडी है खाने के लिए। इस चटपटी रेसिपी को सर्व करने के लिए कोई चटनी और सॉसेस की ज़रूरत नहीं है।